Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So this is the next video with regard to your subject MPS-3. यहाँ पे हम जो टॉपिक कवर कर रहे हैं वो है Economic Reforms, यानी कि आर्थिक सुधार। अब इकोनॉमिक, देखिए हिंदी में भी ये कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है, so don't worry about this, ये सब आपको यहाँ पे मिलेगा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यूट्यूब स्टूडेंट। चलिए पेड क्लास के स्टूडेंट को मैं व्हाट्सएप पे शेयर कर दूंगी। पहले मैं आप लोगों को समझा देती हूँ, फिर कंटेंट पे चलते हैं। देखिए 1991 से अगर मैं पहले की बात करूँ तो इकोनॉमी में रिफॉर्म सुधार क्यों लाए गए? क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, कुछ इश्यूज होंगे, कुछ समस्या, समस्याएं होंगी, तभी तो आप चेंज लेके आए हो। और अब चेंज लेके आए हो तो उसके कुछ कारण थे कि हमारी इकोनॉमी में जो, मतलब देखिए इकोनॉमी में जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हो सकती है वो सब नेगेटिव में चल रही थी, right? Everything was negative at that particular time. तो आपका जो बैलेंस ऑफ, uh, पेमेंट होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी कि आपका जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट होता है वो भी हमारा नेगेटिव में चल रहा था। यानी कि हम आयात और निर्यात की अगर बात करें तो हम बाहर से ज़्यादा चीज़ें मंगाते थे और बाहर भेजते कम चीज़ें थे, तो ये भी एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। हम लोग पूर्ण रूप से एग्रीकल्चर डोमिनेंट थे, हम लोग म-, म-, अ, मेनली कृषि पे आधारित थे और कृषि से भी जो आउटपुट आता था, रिटर्न आता था, वो इतना अच्छा नहीं आता था। इंडस्ट्री हमारे यहाँ पे उतनी वेल स्टैब्लिश नहीं थी कि एक अच्छा रिटर्न दे पाएँ। हमारे यहाँ पे लोन एंड डेप्ट बहुत ज़्यादा जो था वो बढ़ रहा था। हमारा जो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट था, बाहर की इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पे थी ही नहीं, because हमारी इकोनॉमी एक क्लोज्ड, एक बंद अर्थव्यवस्था थी, क्लोज्ड इकोनॉमी थी, क्योंकि हम बाहर से ट्रेड वगैरह कर ही नहीं रहे थे। वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ से आप लोग ऑलरेडी लोन ले चुके हो कि अब वो आगे लोन देने को भी हमें तैयार नहीं थे। सो, बहुत सारी यहाँ पे इस तरीके की सिचुएशन जो थी वो हमारे साथ थी। सो, आ, इसको करेक्ट करने के लिए यहाँ पे उस समय जो 1991 के आपके फाइनेंस मिनिस्टर थे, वित्त मंत्री थे, वो थे मनमोहन सिंह, जो आगे चल के हमारे, अ, प्राइम मिनिस्टर भी बने थे, मनमोहन सिंह। और इस समय पे जो आपके, अ, प्राइम मिनिस्टर थे, जो हमारे प्रधानमंत्री थे, वो थे पीवी नरसिम्हा राव। तो इन दोनों के टाइम पे यहाँ पे तो, अ, ये रिफॉर्म आए 1991 में, हमारी अर्थव्यवस्था में कुछ बदलाव किए गए, इसीलिए इसको नरसिम्हा मनमोहन मॉडल भी बोला जाता है। और ये बदलाव क्या थे? ये बदलाव थे LPG, लिबरलाइजेशन यानी कि उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन यानी कि निजीकरण, एंड ग्लोबलाइजेशन यानी कि आपका वैश्वीकरण। अब ये सब होता क्या है देख लेते हैं, फिर ऊपर लिखा ही हुआ है, ये सा-, यही सारी बातें लिखी हुई है, मैं आप लोगों को समझा देती हूँ बस एक बार, और आप लोगों को पता भी होंगी क्या चीज़ें हैं। लिबरलाइजेशन मतलब क्या होता है कि आप रिस्ट्रिक्शंस हटा रहे हो, आप जो रुकावटें लगाते हो ना, जो रिस्ट्रिक्शंस लगाते हो वो आप हटा रहे हो, आप प्रतिबंध हटा रहे हो। पहले क्या होता था, आपको कोई भी काम करना होता है कोई भी, तो आपको लाइसेंस लेना पड़ता था। लाइसेंस लेना है, उसमें बहुत सारी फॉर्मेलिटी और पेपर वर्क होगा, तो बहुत से व-, लोग तो इस वजह से किसी काम में एंट्री ही नहीं करते थे कि जो कर रहे हैं आराम से वही करते रहते हैं, क्योंकि इतने झंझट कौन पालेगा।
लाइसेंसिंग एंड ऑल सब ये सब लेना, तो लोग ये काम करते ही नहीं थे। तो आपने अब उस प्रोसेस को आसान कर दिया और आप लिबरलाइजेशन ले आए कि अब हम रिमूव कर रहे हैं ये लाइसेंसिंग सिस्टम, अबॉलिश कर रहे हैं लाइसेंसिंग को, हम ये लाइसेंस सिस्टम अबॉलिश कर रहे हैं। अब कोई भी आके ट्रेड कर सकता है। हाँ, कुछ चीज़ें छोड़ी गई जैसे फार्मा, ड्रग्स, न्यूक्लियर वेपन, इनके लिए तो लाइसेंस लेना पड़ेगा, अदर देन that आप कर सकते हैं चीज़ें। फिर आया प्राइवेटाइजेशन यानी कि निजीकरण। अच्छा, हो क्या रहा था, सारी चीज़ें सरकारी के हाथों में थी, पीएसयूज काम करती थी, पीएसयू काम करती थी, सारी चीज़ें सरकारी हाथों में थी, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस खराब थी, ये उतना आउटपुट नहीं दे पा रही थी, ग्रोथ नहीं हो पा रही थी इनसे उतनी ज़्यादा, ये प्रॉफिट मेकिंग नहीं थी। सो that's why ये सोचा गया कि हम क्या करेंगे, निजीकरण। हम कुछ चीज़ें एक तरीके से देखा जाए तो हम कुछ चीज़ों को प्राइवेट लोगों को दे देंगे मैनेज करने के लिए। प्राइवेटाइजेशन का फ़ायदा ये होता है कि जब प्राइवेट लोग काम करेंगे तो वो पहले से ही प्लानिंग से काम करते हैं कि हमारे पास इतनी फंडिंग है, इतना पैसा है, हम ये पैसा यहाँ लगाएंगे, तो उनके पास एक प्रॉपर प्लान्ड वे होता है कि हम इतने लोगों को हायर करेंगे, ये काम ऐसे करेंगे, तो उनका काम थोड़ा और अच्छा, उनका मोटिव प्रॉफिट होता है, तो प्रॉफिट वो कमाएंगे ही। और जब वो कुछ चीज़ लगा रहे हैं तो वो दिमाग लगाएंगे टू अर्न the profit. उनका मोटिव सोशल वेलफेयर नहीं है कि मुझे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है, ये सब चीज़ें, राइट। फिर होता है ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण, अपनी देश की अर्थव्यवस्था को बाकी अर्थव्यवस्था से जोड़ना, ग्लोबलाइजेशन। हम क्या करेंगे, इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड को प्रमोट करेंगे। अब आपने अपनी इकोनॉमी को खोल दिया है, अगर ओपन से क्लोज से ओपन इकोनॉमी हो गई है तो लोग बाहर से आके यहाँ पे इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, और इन्वेस्ट करेंगे तो भैया वहाँ पे मतलब यहाँ के लोगों को भी काम मिलेगा और नई नई चीज़ें भी आपको इन्वेस्टमेंट पर्पस, बिजनेस पर्पस वाली चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी। तो यही सब चीज़ें यहाँ पे की गई हैं। मैं एक बार थोड़ा स्पीड में पढ़ देती हूँ, हिंदी में भी देखो लिखा होगा आगे कि जो ये इकोनॉमिक रिफॉर्म थे 1991 के इंडिया में, इनको लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन यानी LPG भी, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण भी बोला जाता है। ये बहुत हमारे, ये क्यों आए कि रिस्पॉन्स में किसके, जो हमारे यहाँ इकोनॉमिक क्राइसिस, आर्थिक जो दिक्कतें चल रही थी, बैलेंस ऑफ पेमेंट कम था, फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा था, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारे पास नहीं था, that's why हम ये रिफॉर्म को लेके आए, राइट। 1980 के बाद से ही इंडिया में बहुत ज़्यादा सीरियस इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे थे। फिर गल्फ वॉर से, जो गल्फ वॉर थी आपकी, उसने सिचुएशन को और बढ़ावा दे दिया। ऑयल प्राइसेस जो थे वो सब भी बढ़ गए थे पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में, उसका भी महंगाई का मार इंडिया पे भी पड़ रही थी। सो that's why यहाँ पे, और इंडिया अपनी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं कर पा रही थी। मतलब क्या है इसका कि मैंने बहुत मतलब इंडिया ने बहुत सारे लोन भी ले रखे थे ना, आप वो लोन फुलफिल नहीं कर पा रहे हो, अब आपको और भी पैसे की ज़रूरत है। अब आपकी हालत दिख रही है कि आप चुका नहीं पाओगे, तो कोई भी आपको पुराने लोन चुकाए बिना नए लोन तो नहीं देगा। तो ये सब चीज़ें बड़ी प्रॉब्लमेटिक चल रही थी। तो यहाँ पे आया सबसे पहले लिबरलाइजेशन।
लिबरलाइजेशन ने ये क्या बोला? लिबरलाइजेशन उदारीकरण ने बोला कि भैया इंडस्ट्री पे जो लाइसेंसिंग सिस्टम है उसको हटा दो। ये नहीं है कि कुछ भी खोलना है तो आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, आप लाइसेंसिंग सिस्टम हटा दो ताकि आसानी से लोग इंडस्ट्री में एंटर कर पाएँ, राइट। ट्रेड पॉलिसी जो है, इंपोर्ट टैरिफ लगता है उसको भी कम कर दो, जो टैक्स लगाते हो आप उसको भी कम करो, प्लस फॉरेन इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना है हमें, ये सब चीज़ें यहाँ पे चल रही थी। प्राइवेटाइजेशन में क्या आया? प्राइवेटाइजेशन मतलब होता है कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो थी, जो मैंने अभी बताया पीएसयू, जो सरकारी कंपनी थी, उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, उन वो लॉस मेकिंग बन रही थी, उनके ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा था। सो इसीलिए पब्लिक सेक्टर का जो रोल है, जो सरकारी जो क्षेत्र क्षेत्र का रोल है, उसको कम कर दो और प्राइवेट को बेच दो, कुछ पार्ट या फिर पूरी कंपनी। देखो ये कंपनी है, या तो कंपनी के कुछ शेयर बेच दो ताकि कुछ काम तो प्राइवेट लोग करें तो रिजल्ट आए कुछ, तो यहाँ पे या फिर पूरी कंपनी बेच दो। तो प्राइवेटाइजेशन में होता है सेलिंग सम पार्ट, कुछ हिस्सा या फिर पूरी की पूरी आप स्टेक जो है वो प्राइवेट लोगों को दे दो। ग्लोबलाइजेशन में मैंने एक लाइन यूज करी थी, अपनी देश की अर्थव्यवस्था को बाकी देशों की अर्थव्यवस्था से जोड़ना, integrating with the global economy. जिस अब देखो आज की डेट में तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन भी एग्जिस्ट करता है, जो कब आया था? 1995 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी। इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट के लिए एक ऐसा इंटरनेशनल फोरम बनाया गया था कि अगर आपकी कोई भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार रिलेटेड किसी को कोई भी दिक्कतें होती हैं या व्यापार रिलेटेड कोई भी आपको डिस्कशन करना है तो आप इस प्लेटफॉर्म के थ्रू वो काम कर सकते हो। इन रिफॉर्म का इंपैक्ट क्या पड़ा, प्रभाव क्या पड़ा? तो बिल्कुल इकोनॉमी में ग्रोथ हुई, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आपका थोड़ा सा इंक्रीज देखने को मिला क्योंकि बाहर से अब लोग आके इन्वेस्ट कर सकते हैं ना, अब तो LPG आ गए हैं तो इंडस्ट्री एंड सर्विस में थोड़ा प्रमोट देखने को मिला, प्राइवेट सेक्टर भी देखने को मिले, लोगों को काम भी मिला। जब काम मतलब इंडस्ट्री आएंगी, इन्वेस्टमेंट करेंगी, कंपनी खोलेंगी, एमएनसीज आएंगी, तो लोगों को रोजगार भी मिलेगा और थोड़ी सी जब इनकम हो रही है, रोजगार मिल रहा है, तो पॉवर्टी कम होगी वेरी ऑब्वियसली। तो ये तो कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट थे। हाँ, परेशानियां भी थी। परेशानियां क्या? इनकम इनइक्वालिटी की। जो लोग अमीर थे वो इन चीज़ों को, अपॉर्चुनिटी को ग्रेस्प कर पा रहे थे, वो इस बेनिफिट को ले पा रहे थे। जिनके पास ऑलरेडी शिक्षा थी वही नौकरियां ले पा रहे थे। जो लोग शिक्षित उतने ज़्यादा नहीं थे वो यहाँ पे कहीं ना कहीं पिछड़ रहे थे। एग्रीकल्चर सेक्टर पे ये रिफॉर्म को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिला था, इसका फ़ायदा इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर को मिला था। द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र को इसका ज़्यादा फ़ायदा मिला था, एग्रीकल्चर को, प्राइमरी सेक्टर को उतना ज़्यादा इसका बेनिफिट नहीं मिला था। एक इस चीज़ को रेगुलेट करना, मैनेजमेंट करना, इकोनॉमी में कुछ गड़बड़ आए, कोई घपला घोटाला करे, उसको मैनेज करने के लिए चीज़ों की एक रेगुलेटेड बॉडी, एक जो कंट्रोल करेगी, वो मिसिंग थी, वो प्रेजेंट नहीं थी, राइट। अब यही सब मैंने देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में बोल के बताया, नीचे ये कंटेंट हिंदी में भी लिखा है तो आप लोग पढ़ लेंगे। सेम चीज़ दोबारा दोबारा बोल के टाइम जो है वो जाएगा ही। उदारीकरण को पूरा एक्सप्लेन किया है, निजीकरण है, वैश्वीकरण है, फिर इसके सुधार मतलब पॉजिटिव इंपैक्ट है और फिर इसकी आलोचनाएं हैं। डन। सो I hope आपको समझ में आया होगा। इन केस इस टॉपिक में कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आ, जो पेड क्लास वाले स्टूडेंट है वो मुझे व्हाट्सअप ग्रुप पे मैसेज करके ये डाउट पूछ सकते हैं in case you have the doubt. So that's all for this. Uh, we'll cover one, um, we'll cover more videos with regard to this uh, subject or topic. Till then, keep revising the earlier videos, and in case of any doubt, you can ask that. So that's all.